बड़े बूढ़ों की बात एक बार फिर से सच होती हुई, एक अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता। और यही कहानी रही इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच खेले गए पहले टेस्ट मैच में, जहां इंडिया एक पारी और बत्तीस रन से हार गई। इंडिया उतना भी रन नहीं बना पाई जितना रिटायर्ड होने वाले डीन एल्गर ने बनाए थे। इस मैच के बाद डीन एल्गर रिटायर्ड हो गए, लेकिन उन्होंने इस मैच में एक रनों की शानदार पारी खेलकर इतिहास बना दिया। इंडिया जब अपनी दूसरी पारी खेलने आई तो केवल 131 रन पर ऑल आउट हो गई। उस 131 रनों में से विराट ने अकेले छिहत्तर रन बनाए। इंडिया के नौ बल्लेबाज दिहाई का आंकड़ा भी नहीं छू पाए। यशस्वी जायसवाल पाँच रन, रोहित शर्मा ज़ीरो रन, शुभमन गिल छब्बीस रन, विराट कोहली ने छिहत्तर रन बनाए, जबकि श्रेयस अय्यर ने छह रन, के राहुल चार, रविचंद्रन अश्विन ज़ीरो, शार्दुल ठाकुर दो, जसप्रीत बुमराह ज़ीरो, मोहम्मद सिराज चार रन और प्रसिद्ध कृष्णा ज़ीरो पर नॉट आउट रहे। इस मैच को देखने के बाद रहाणे और पुजारा एक कोने में बैठकर अपने आप को कोस रहे होंगे, यही खिलाड़ी मिले थे हमारे रिप्लेस के लिए। लेकिन टीम इंडिया शर्मनाक हार का शिकार हुई है। इस हार के बाद एक बड़ी सीरीज जीतने का सपना टूट गया है। सोच रहे थे बड़ी सीरीज जीतकर इतिहास रचेंगे। अभी तक कभी भी अफ्रीका में टेस्ट सीरीज जीते नहीं है, पहली बार जीत कर आएंगे, लेकिन यह ख्वाब भी ख्वाब ही रह गया। लेकिन इस हार के बावजूद विराट कोहली की छिहत्तर रनों की पारी हमेशा याद रखी जाएगी। विराट ने जिस तरह छिहत्तर रन बनाए, लग रहा था वह अलग पिच पर बल्लेबाजी कर रहे हैं और बाकी सभी बल्लेबाज एक अलग पिच पर बल्लेबाजी कर रहे हैं। एक तरफ से विराट अकेले विकेट पर टिके हुए थे और दूसरी तरफ से लगातार विकेट गिरते जा रहे थे। पूरी टीम ताश के पत्तों की तरह बिखर चुकी थी। आखिरी में विराट कोहली अकेले रह गए और उन्होंने तेजी से रन बनाने के चक्कर में अपना विकेट गंवा दिया। रबाडा ने विराट का शानदार कैच पकड़ा। इस विराट पारी का अंत ऐसे ही कैच के द्वारा हो सकता था। हालांकि इन सब के बावजूद विराट ने कई रिकॉर्ड अपने नाम कर लिए। विराट एक साल में 2000 से ज्यादा रन बना लिए। उन्होंने यह कारनामा सात बार कर दिया। उनसे पहले श्रीलंका के कुमार संगकारा ने छह बार किया था। अब विराट उनसे आगे निकल गए हैं और पहले पोजीशन पे पहुंच गए हैं। दूसरा रिकॉर्ड विराट ने हाफ सेंचुरी बनाने में बनाया। भारत की तरफ से साउथ अफ्रीका में सबसे ज्यादा हाफ सेंचुरी लगाने के मामले में विराट अब दूसरे नंबर पर पहुंच गए हैं। विराट ने छह हाफ सेंचुरी लगाए हैं, जबकि पहले नंबर पर मौजूद सचिन तेंदुलकर ने आठ हाफ सेंचुरी लगाई है। इस शर्मनाक हार के बाद एक बार फिर टीम इंडिया पर सवाल उठने लगे हैं। न गेंदबाजी और न ही बल्लेबाजी अच्छी रही है और नतीजा एक करारी हार। इस हार के बाद अफ्रीका में पहली सीरीज जीतने का सपना फिर से सपना ही रह गया है।